दोस्तों नमस्कार। आज चर्चा inzamam ul haq की। जैसा कि आप जानते हैं, आप तक खबर जरूर पहुंच गई होगी कि वो chief selector बन गए हैं Pakistan team के। बहुत बड़ी चुनौतियां हैं उनके सामने, Asia cup, world cup, Afghanistan के खिलाफ सीरीज, लेकिन वर्ल्ड कप सबसे बड़ी चुनौती है, Asia cup सबसे बड़ी चुनौती है। और हम आपसे इस वीडियो में यही चर्चा करेंगे कि आखिरकार कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जिन पर वो जो है बोल्ड डिसीजन ले सकते हैं। जैसे osama mir हैं, लेग स्पिनर हैं, शादाब पहले से लेग स्पिनर हैं, लेकिन मिकी ऑर्थर का, का वोट जो है osama mir की तरफ है कि वो बहुत शानदार लेग स्पिनर हैं, आला दर्जे के लेग स्पिनर हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ इन्होंने बहुत शानदार गेंदबाजी की थी, खासकर कराची वाले मैच में जहां चार विकेट उन्होंने चटकाए थे। और इसके अलावा Iftikhar Ahmed और की कितनी रेलेवेंसी है इस वक्त टीम में, सलमान आगा क्योंकि अब एक नया उभरता हुआ टैलेंट सामने आया, लेकिन क्या उभरते टैलेंट पर आप इतना भरोसा कर पाएंगे वर्ल्ड कप में? क्योंकि अभी तक का तजुर्बा तो यही रहा है तमाम टीमों का कि जो अनुभवी खिलाड़ी होते हैं, तजुर्बेकार खिलाड़ी होते हैं, वो बहुत उपयोगी साबित होते हैं टीम के लिए। और Iftikhar Ahmed के पास तजुर्बा है, अगर तीन चार विकेट जल्दी गिर जाएं तो उसके उस पर उस वक्त गेंद को स्लो डाउन करने का और अपने विकेट बचाने का बहुत अच्छा उनके पास तजुर्बा है। और इतना ही नहीं, जब हिटिंग करनी होती है, हमने देखा अक्षर पटेल की धुनाई करते हुए, हमने ये देखा अश्विन पर छक्के लगाते हुए उन्हें देखा, जिस तरह से वो खेल रहे हैं, जिस अंदाज में खेल रहे हैं, वो इस वक्त टीम की ज़रूरत मुझे ज़्यादा लगते हैं, सलमान आगा से भी ज़्यादा। लेकिन अगर दोनों टीम में खपते हैं तो दोनों को मैं टीम में ज़रूर देखना चाहूँगा। उसके अलावा Abdullah Shafique, जिन्होंने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया पिछले दिनों टेस्ट मैच में, सेंचुरी बनाई, बेहतरीन प्रदर्शन किया उन्होंने। Shan Masood, इन दोनों में से दोनों की जगह तो मैं नहीं बनता हुआ देख रहा, हो सकता है किसी एक की जगह बने। Abdullah Shafique गेंद को बीचों बीच लेते हैं, थोड़ा प्रेशर अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन इसी वजह से वो बहुत ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी नहीं कर पाते। और इस बार अच्छी बल्लेबाजी की, तेज खेले तो उनका नेचुरल गेम देखने को मिला। शायद डर कर खेलते हैं, यही वजह है कि पिछले कुछ पारियों में लास्ट पारी छोड़ दें तो उससे पहले काफ़ी असफल रहे वो, उतनी कामयाबी उनको नहीं मिली। आ, इमा Shan Masood की अगर बात करें तो Shan Masood से बड़ी पारी की दरकार है, क्योंकि वो बड़ी पारी आ, लंबे समय से खेले नहीं है और क्योंकि जितना भी खेले हैं अगर आपने उनको देखा तो आ, तेज़ खेलते हैं, आक्रामक खेलते हैं, लेकिन बहुत लंबी पा, अपनी पारी को बहुत दूर तक नहीं ले जा पाते। Imad Wasim, दो साल से ये जनाब जो है cricket ही नहीं खेले हैं अपनी Pakistan team से वनडे में, क्या उनकी टीम में जगह बनती है? लेकिन बैटिंग उनके पास बहुत अच्छी है और नई बॉल से स्पिन बॉलिंग करना बहुत बड़ा चैलेंज होता है, वो से वो बहुत अच्छे तरीके से अंजाम देते रहे हैं। क्या दो साल बाद उनकी टीम में जगह के लिए कोई chief selector out of the way जाएगा, ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। और बाकी तेज गेंदबाजों में मुझे लगता है जो है टीम वो है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि जो टीम खेलने जा रही है प्लेइंग इलेवन क्या है, वो उससे भी उसको लेकर भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, सब कुछ कंसेप्ट क्लियर है, लेकिन कुछ एक स्थान खाली हैं जहां उनको फिल इन द ब्लैंक्स भरने हैं। तेज गेंदबाजी में क्या Mohammed Wasim, Shahnawaz Dahani और Hasan Ali तीनों को आप एक साथ देख रहे हैं? जी नहीं, मैं तो बिल्कुल नहीं देख रहा। मैं तो समझ रहा हूं इन तीन में से कोई एक खिलाड़ी खेलता हुआ मुझे जरूर दिखेगा, Mohammed Wasim, Shahnawaz Dahani और Hasan Ali में से, क्योंकि Hasan Ali के पास तजुर्बा है, यही उनका प्लस पॉइंट है, लेकिन काफ़ी लंबे समय से वो आउट ऑफ फॉर्म भी रहे हैं। अब यही सब चुनौतियां हैं inzamam ul haq के लिए। और वैसे भी 2016 में वो मुख्य टीम में, मेंस टीम में आए थे और ऑस्ट्रेलिया की, पाकिस्तान की टीम जो है नंबर वन भी रही। और उसके अलावा जो है 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी, भारत को हराना और चैंपियन बनना चैंपियंस ट्रॉफी का, और अफगानिस्तान टीम की कमान संभालना बतौर कोच, और उसमें भी अफगानिस्तान टीम को फर्श से अर्श पर पहुंचाना, और पहली बार अफगानिस्तान उनकी कोचिंग में ही आ, जो है आ, पहली बार किसी टेस्ट प्लेइंग कंट्री को हराने में कामयाब रहा था, हराया था हालांकि व्हाइट बॉल cricket में, टी ट्वेंटी में और वनडे में, लेकिन उनकी कोचिंग जो है वो काफ़ी असरदार थी। और जब वो वहाँ से हटे, उनका कार्यकाल पूरा नहीं हुआ था, उसके बाद Pakistan team से असाइनमेंट आ गया, उसके साथ वो जुड़े और प्लेइंग डेज से मैं इनको बड़ा फॉलो करता आ रहा हूँ। बहुत बढ़िया आला, आला दर्जे के प्लेयर रहे, स्ट्रोक्स की भरमार थी इनके पास। आ, थोड़ा सा इनको टोरंटो वाला जो विवाद था और 2006 में जो आ, जब ये टीम की कप्तानी कर रहे थे तब भी एक विवाद उभर कर सामने आया था। इंग्लैंड के दौरे पर इन्होंने एक मैच में चाय के बाद खेलने से मना कर दिया था। तो ये कुछ एक विवाद हैं खिलाड़ियों के साथ होते हैं, वो कुछ इंजमाम के साथ भी रहे हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा दिलचस्प पहलू ये है कि जो उनकी चुनौतियां हैं उनका को कितना सामना करते हैं। क्या उन्नीस सौ बानवे का इतिहास पाकिस्तान दोहराने में कामयाब हो पाएगा? उनकी चुनी हुई टीम वो करिश्मा करने का की कुव्वत रखती है, जनाब कुव्वत तो रखती है, लेकिन चयन बिल्कुल सही होना चाहिए। जो फिल इन द ब्लैंक्स वाली जो जगह है तीन चार, वो अच्छे तरीके से उसकी भरपाई होनी चाहिए। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।